अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। आज जो रेसिपी हम बनाने के लिए जा रहे हैं वो हम बना रहे हैं मसाला कलेजी। तो ये बहुत ही मज़े की और बहुत ही टेस्टी बनती है, सो प्लीज़ आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपको बताती जाती हूँ। सबसे पहले तो मैंने एक कलेजी ली थी बकरे की, और उसके बाद मैंने ये प्याज लिया था मीडियम साइज़ का, तो उसको मैंने लाइट सा सौते कर लिया था और उसके बाद मैंने उसमें कलेजी धोकर डाल दी थी। कलेजी जब मैंने धोई थी और मैंने उसको वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लगाया था और उसमें मैंने उसको कुछ देर के लिए रख दिया था और फिर उसके बाद उसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। फिर मैंने उसको प्याज में ऐड किया था। फिर उसके साथ ही मैंने इसमें डाल दिया था one teaspoon ginger, one teaspoon garlic और साथ ही इसमें मैंने लहसुन का पानी डाला था जो कि हाफ़ कप के करीब था। साथ ही इसमें दो से तीन टमाटर डाल दिए थे, नमक वन टीस्पून यानी हाफ़ टी स्पून नमक और इसके अलावा मिर्च डाल दी थी वन टीस्पून, हल्दी हाफ़ टी स्पून, ज़ीरा सूखा धनिया का पाउडर, ये चीज़ें डाल दी थी और कलेजी को मैं भून रही थी। तो इस तरीके से हम कलेजी को फ्राई कर लेंगे तो ताकि इसमें किसी किस्म की कोई भी स्मेल ना आए। तो ये मैंने अब इसमें ज़ीरा डाल दिया, सूखा धनिया का पाउडर डाल दिया, भुना हुआ मैंने यूज़ किया था और इसी तरह से मैं डाल रही हूँ। जैसे कि आपको पता है मैं भून कर रख देती हूँ, इसको आप सौते करके रख लें ददर के, तो ये बहुत आप जब भी कोई चीज़ बनाते हैं फ़ौरी से आप डाल लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये चीज़ें डाल दी थी इसमें, ये बहुत मज़े की बनी थी, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज मैं आपको इस वीडियो में दो रेसिपीज़ दूँगी। एक रेसिपी है मसाला कलेजी और इसके अलावा इसके साथ है तड़के वाला चना पुलाव, जो कि बहुत ही मज़े का और बहुत ही डिलीशियस और बहुत डिफरेंट रेसिपी के साथ है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा गाइस। तो अभी मसाला कलेजी की रेसिपी को नोट डाउन हम करते हैं और मैं आपको रेसिपी साथ साथ बताते जाती हूँ। इसको मैं भून रही थी और साथ मैंने इसको ढक के रख दिया और इसमें हाफ़ कप योगर्ट मैंने ऐड कर दी। हाफ़ कप योगर्ट ऐड की, टमाटर भी नरम पड़ गए थे, सॉफ्ट हो गए थे और मसाला भून रही थी मैं, तो इसमें योगर्ट ऐड की मैंने हाफ़ कप। इसको मैं भून लूँगी अच्छे से, यानी कि थोड़ा सा हम और भून लेंगे क्योंकि आपको पता ही है कि बकरे की कलेजी जो होती है उसमें थोड़ी सी हीक तो होती है, तो उसको फिर थोड़ा सा भून के ना अच्छे से तो फिर स्मेल नहीं आती। तो इसको मैं अच्छे से इस तरीके से हम भून लेंगे। तो उसके बाद फिर ये हम इंजॉय भी करेंगे। हमने खाई थी, बहुत मज़ा आया था और अभी भी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मैं इसको देख रही हूँ, मेरे मुंह में पानी आ रहा, बहुत मज़ेदार बनी थी। तो आपने भी ज़रूर ट्राई करनी है इस रेसिपी को। अच्छा, एक मैं आपको टिप देती हूँ कि मैं इसको भून रही थी, जब मेरी ये अच्छी फुल डन हो गई थी तो जब मैं इस इसमें फिर लास्ट एंड पे मैंने सॉल्ट ऐड किया था।
कलेजी जब भी आप बनाएं इसमें सॉल्ट जो है वो लास्ट एंड में ऐड करें, इससे कलेजी जो है वो आपकी हार्ड नहीं होती, तो सॉफ्ट रहती है। तो मैंने इसमें जो सॉल्ट है वो लास्ट एंड पे ऐड किया था। और इसके अलावा मैंने इसकी ग्रेवी जब ड्राई होती जाती है ना तो आप इसमें एक एक चम्मच योगर्ट ऐड कर दिया करें। एक एक चम्मच योगर्ट ऐड करने से ऐसे होता है कि इसकी ग्रेवी जो है स्मूथली रहती है। तो मुझे जब लगेगा कि ये देखें मैंने इसमें डाल दिया योगर्ट वन टीस्पून के वन वन टेबल स्पून के करीब। वो इस वजह से ऐड किया है क्योंकि ग्रेवी जब ड्राई होने पे आती है तो फिर वो इसमें आप योगर्ट ऐड करते हैं ना तो ज़्यादा टेस्ट फ्लेवरफुल हो जाता है। तो आप इसमें इस तरीके से ये देखें मसाला कलेजी हमारी रेडी है। इसके ऊपर आप गार्निशिंग कर लें हरा धनिया, हरी मिर्ची और अदरक के साथ, और बहुत इंजॉय किया था हमने रोटी के साथ, तो बहुत मज़ेदार बने थे। और शाम के टाइम मैंने इसके ऊपर इसके साथ ही मैंने इसमें डाल दिया था काली मिर्ची और गर्म मसाला आप डाल दें। तो शाम के टाइम मैंने बनाया था तड़के वाला चना पुलाव। ये मैंने दोपहर में डिनर था हमारा, और अब तड़के वाला चना पुलाव हम बना रहे हैं। तो ये मैंने प्रेशर लिया है, चनों को मैं बॉईल कर रही हूँ। <clears throat> मैंने ये एक नेट लिया, नेट में मैं सारे मसाले, साबुत गर्म मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे। तो साबुत गरम मसालों में हम ले लेंगे इसमें काली मिर्चें साबुत आठ दस लौंग, यानी कि आठ दस काली मिर्चें, चार से पाँच लौंग, इसके अलावा बड़ी इलायची, सूखा धनिया, सौंफ और सब्ज़ इलायची, ये चीज़ें, दालचीनी, बड़ी इलायची, ये इसमें हम डाल देंगे। और यानी कि चने जब हम बॉईल करने लगेंगे तो हम ये मसाले भी इसमें ऐड कर देंगे पोटली सी बना के। अगर आप चाहें तो लूज़ में भी डाल सकते हैं, अगर आप चाहें तो पोटली भी बनाकर इसमें ऐड कर सकते हैं। ये चीज़ें मैंने इसमें ऐड कर दी थी, इस वजह से ऐड की थी क्योंकि फिर ये यखनी में ना, चनों की यखनी में बिखरती नहीं है चीज़ें। तो जब आप इसको स्ट्रेन करते हैं तो इजीली स्ट्रेन हो जाते हैं। तो मैंने इसमें ये चने बॉईल करने के लिए रख दिए थे पाँच दस पंद्रह मिनट में प्रेशर में, तो दस पाँच मिनट में चने बॉईल हो जाते हैं। तो जब चने बॉईल हो जाएं, आपके फुल डन हो जाएं, तो यखनी आपकी रेडी हो जाए तो आप इसमें ये साथ मैंने तेज़ पत्ता डाल दिया था सेपरेटली, और गरम मसाला भी, सॉरी याद आया मुझे कि गरम मसाला भी मैंने सेपरेटली ऐड किया था। सिर्फ पोटली में मैंने सौंफ, सूखा धनिया और ज़ीरा पाउडर ऐड किया था और सब्ज़ इलायची, और जो साबुत गरम मसाला था वो मैंने अलग से ऐड किया था, क्योंकि यही साबुत गरम मसाला मैंने जब चनों की यखनी को इसी तरह तरीके से ऐड कर दिए थे, उसमें मैंने सेपरेटली नहीं डाला था। सॉल्ट ऐड कर दिया था वन टीस्पून भर के, और लाल मिर्च आधी टीस्पून ये ऐड कर दिया था। इससे ये होता है कि चने जो है वो बहुत मज़ेदार से बॉयल होते हैं, नमक वाले हो जाते हैं थोड़े से, तो अच्छे बॉयल हो जाते हैं। तो अब हम चनों वाले चावल बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, हमने प्याज ली हुई थी, एक प्याज ली थी फुल साइज़ की, और प्याज को मैंने लाइट सा सौते कर लिया था। ये पोटली मैं इसमें से निकालूँगी और इसको अच्छे से हम निचोड़ लेंगे, यानी कि स्ट्रेन कर लेंगे। तो आप भी इसी तरीके से बनाते होंगे ऑफ कोर्स। तो प्याज जब लाइट सा गोल्डन हो जाए तो आप उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दें। वही one teaspoon ginger, one teaspoon garlic इसमें ऐड कर देंगे हम। वन टीस्पून गार्लिक और जिंजर ऐड करें। अगर आप चाहते हैं मेरी जिंजर गार्लिक रेसिपी जो मैं बना के फ्रीज़ कर लेती हूँ, तो अगर आप फ्रोज़न रेसिपी चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाएं और जिंजर गार्लिक पेस्ट की रेसिपी भी मेरे चैनल पर मौजूद है, आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं इसको सेव करती हूँ बनाकर। तो मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट इसमें ऐड कर दिया था। जब वो थोड़ा सा लाइट गोल्डन होने लगे तो साथ ही हम इसमें चने ऐड कर देंगे। चनों को मैं कुछ देर के लिए इसमें फ्राई करूँगी, यानी कि हम लाइट सा इसको चनों को ऑयल में फ्राई करेंगे। इससे ये होता है कि आपका जो चना पुलाव बनता है वो बहुत मज़ेदार बनता है। और एंड पे जब मैं इस पे लगाएंगे हम तड़का, और ये बहुत मज़ेदार बनेगा, बहुत ही डिफरेंट टेस्ट के साथ बनता है। तो इस तरीके से मैं इसको फ्राई कर लेंगे हम लोग। आप मुझे बताएं आप कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी थी और आगे आप कौन सी रेसिपी को देखना चाहते हैं, मैं वही रेसिपी कोशिश करूँगी डालने की। तो इस तरह से मैंने इसमें यखनी डाल दी थी और जब चावल जब यखनी बॉयल होने लगे तो आप इसमें चावल ऐड कर दें। चावल मैंने लिए थे तकरीबन दो कप, दो कप चावल मैंने लिए थे और वो मैं इसमें चावल ऐड कर दूँगी। कुछ देर पकाऊंगी चनों को इसमें और फिर मैं इसमें चावल ऐड कर दूँगी। तो ये बहुत मज़ेदार चना पुलाव बना था, ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। तड़का चना पुलाव ये। तो चावल मैंने जब इसमें पका लिए थे, डन कर लिए थे, तो जब आप दम पर देने लगें चावलों को, जब आप दम देने लगें तो फिर आपने इसमें तड़का लगाना है। तड़के के लिए जो चीज़ें मैंने ली थी, साबुत गोल वाली मिर्चें ली थी और थोड़ा सा ज़ीरा लिया था और हरी मिर्चें भी ली थी मैंने। तो आप इस तरीके से मैंने ये चावलों को रखा हुआ है, मैं इसको दम लगाने लगी हूँ। तो सबसे पहले मैं दम पे डाल दूँगी ऊपर से हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पिसा हुआ। ऑप्शनल में अगर आप चाहें तो डाल लें, नहीं चाहते अगर स्पाइस लवर नहीं है तो ना डालें। कुटी लाल मिर्च मैंने डाली है वन टीस्पून के करीब और इसमें हम ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरा डाल दिया, ज़ीरा ये मेरा तो भुना हुआ था तो मैंने इसको सेपरेटली डाला है। अगर आपके पास भुना हुआ ज़ीरा नहीं है तो आप इसमें डाल दें तड़के में ज़ीरे को भी गोल साबुत लाल मिर्चों के साथ ही डाल दें ज़ीरे भी। तो मैंने ज़ीरा सेपरेटली डाला था क्योंकि मेरा भुना हुआ ज़ीरा था। तो इसमें साथ ही मैंने हरी मिर्चें भी ऐड कर दी थी। तो अभी हम लगा देंगे इसको तड़का, ये इस तरीके से तड़का लगाएंगे और इसको 10 से 15 मिनट के लिए हम चावलों को दे देंगे दम।
जो कि बहुत ही मज़े के चावल बने थे और बहुत टेस्टफुल थे। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको ये चना पुलाव रेसिपी कैसी लगी। और इसके अलावा मुझे दुआओं में भी याद रखें और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करें वीडियोस को और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। गाइस ये देखें दम खोला मैंने, चावल बहुत मज़ेदार बहुत टेस्टी बने थे। और ये मेरी काफ़ी थोड़ी सी पुरानी वीडियो है जो मैं आज डाल रही हूँ, मुझे बस टाइम नहीं मिल रहा था डालने का वीडियोस, तो आज मैं वीडियो डाल रही हूँ अपनी। तो इंशाल्लाह आपको मेरी वीडियोस मिलती रहेंगी। मुझे अपनी दुआओं में याद।